हेलो फ्रेंड्स, आज मैं लाई हूँ pineapple केक की डिज़ाइन, जो कि बिल्कुल बेकरी स्टाइल है। आप देख रहे हो बिल्कुल सिंपल सोबर यह डिज़ाइन मैंने बनाया है। अगर आप भी घर बैठे केक का बिज़नेस स्टार्ट करना चाहते हो तो आप इस वीडियो को देखकर और बल्कि मेरे चैनल पर इस तरह की काफ़ी वीडियोस देखकर आप धीरे धीरे अपने घर से बिज़नेस स्टार्ट कर सकते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स, वीडियो स्टार्ट करते हैं। नमस्ते दोस्तों, मैं जानवी आप सभी का अपने कुकिंग और बेकिंग चैनल पर बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। तो यहाँ पर स्पॉन्ज को मैंने पहले से बेक करके रखा है। इसकी हम आइसिंग और लेयरिंग करेंगे। तो स्पॉन्ज को कैसे बेक करते हैं, मेरे चैनल पर काफ़ी बार अपलोड किया है कि एक पौंड के लिए या दो पौंड के लिए आपको कितना प्रीमिक्स लेना है, उसे कैसे बेक करना है कढ़ाई में या ओटीजी में। बहुत आसान है दोनों में इसे बेक करना। तो आप देख सकते हैं मेरे चैनल पर जाकर। अब इसे हम लेयर में कट कर लेंगे। तो मैंने यहाँ पर तीन लेयर में इसे कट किया है और बोर्ड पर मैंने थोड़ी सी क्रीम लगाकर पहला इस लेयर रखा है। तो आपने देखा कितना सॉफ्ट और जालीदार यह लेयर कटी है और बहुत ही सॉफ्ट यह केक बनता है। एक बार ज़रूर ट्राई करें, pineapple फ्लेवर का है फ्रेंड्स। और इसके ऊपर मैंने क्रीम लगाई है। तो फ्रेंड्स मेरे जो केक है सभी को इसलिए पसंद आए आते हैं कि मैं बेस ज़्यादा रखती हूँ और क्रीम आप देखो मैं कितनी कम लगाती हूँ, लेयरिंग में भी काफ़ी कम क्रीम लगाती हूँ और इसके ऊपर मैं क्रस्ट डालती हूँ और pineapple के पीसेस रखती हूँ, तो जिससे जो टेस्ट है काफ़ी इन्हेंस होता है। तो जो सेकंड लेयर है फ्रेंड्स, मैं जो टॉप वाली डोम शेप वाली लेयर है मिडिल में रखती हूँ। उससे क्या है, मिडिल में रखने से ऊपर से हमारा जो केक का बेस है काफ़ी अच्छा फ्लैट आता है, बिल्कुल भी उठा हुआ नहीं आता है और काफ़ी अच्छे से सोक कीजिएगा। अगर आप फ्रेंड्स कढ़ाई में बनाते हो तो स्पॉन्ज है थोड़ा सॉफ्ट ज़्यादा बनता है। मैंने क्योंकि यह नोटिस किया है तो आपके साथ यह मैं शेयर कर रही हूँ। और अगर आप माइक्रोवेव या ओटीजी में बनाते हो तो स्पॉन्ज क्या है थोड़ा सा ड्राई रह जाता है, तो उसमें आपको सोकिंग की ज़्यादा करनी रहेगी। तो यहाँ पर आप जब भी कढ़ाई में बेक करें तो आप थोड़ा कम सोक करें, और अगर आप ओटीजी में या माइक्रोवेव में इसे बेक करते हो तो इसकी जो सोकिंग है आप थोड़ा ज़्यादा कीजिएगा। उससे क्या है जो केक का स्पॉन्ज है काफ़ी सॉफ्ट रहेगा काफ़ी देर तक, क्योंकि जब हम इस केक को फ्रीज में सेट करने के लिए रखते हैं तो उसके कारण जो सोकिंग है पूरी अच्छे से सोक हो जाती है स्पॉन्ज में और बाद में यह ड्राई ड्राई सा लगने लगता है। स्टार्टिंग में तो हमें ऐसा लगता है कि ज़्यादा सोक हो गया, बट थोड़ी देर रखने के बाद जो पानी है पूरा केक काफ़ी अच्छे से सोक कर लेता है। इसलिए आप थोड़ा सोकिंग ज़्यादा रखें अगर आप ओटीजी में से बेक कर रहे हैं। अगर कढ़ाई में बेक कर रहे हैं तो थोड़ा कम भी कर सकते हो। इस तरह से आप देख लो फ्रेंड्स, मैंने तीनों लेयर सेट कर ली हैं और लेयर रखने के बाद आप हमेशा साइड से पहले क्रीम लगाएँ, जिससे क्या है आपकी जो लेयर है टेढ़ी मेढ़ी नहीं होती है, बिल्कुल इक्वल बराबर चारों साइड से रहती हैं। तो इस तरह से अब इसकी हम थोड़ी थोड़ी क्रीम लगाकर क्रम कोटिंग करेंगे। तो क्रम कोटिंग करना बहुत बहुत ज़रूरी है। उससे क्या है, केक के क्रम्स इसके अंदर छिप जाते हैं और जब हम फाइनल आइसिंग करते हैं तो फाइनल आइसिंग करने में कोई भी दिक्कत नहीं आती है। और क्रम कोटिंग करने के बाद इसे मैंने 15 से 20 मिनट के लिए फ्रीज में रख दिया था। उसके बाद जब तक जो टेबल पर केक का सामान फैला था वो मैंने एक सा करा, बिल्कुल सफ़ाई करी। उसके बाद इसकी मैंने इस तरह से फाइनल आइसिंग करी। तो मैं दोनों तरह से करती हूँ, पाइपिंग बैग में भी फिल करके करती हूँ और डायरेक्ट ऐसे भी इस वक्त मैं क्रीम लगाती हूँ, जैसे आपको सूटेबल लगे वैसे इसकी आप फाइनल आइसिंग कर सकते हैं। और फ्रेंड्स, अगर आपको मेरी रेसिपी थोड़ी बहुत भी अच्छी लगती हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दें, वीडियो को फुल वॉच कर लें, जिससे आपको इस तरह की रेसिपी देखने को मिले। बिल्कुल नए नए डिजाइन में आपके साथ शेयर करने की कोशिश करती हूँ केक के, जिससे आप भी ट्राई करें या आप केक का बिजनेस करें तो आप भी इस तरह से यह डिजाइन बनाकर अपने कस्टमर को दे सकें। और क्रीम बनाना फ्रेंड्स बिल्कुल भी आसान है। आप मार्केट में व्हिपिंग क्रीम लाएं, उसे आप बीटर से बीट करें और जो बीटर लें हमेशा आप 400 वाट से ऊपर लें, उसे कम का ना लें, क्योंकि क्रीम बीट करने के लिए हमेशा जो 400 वाट वाला बीटर है वही यूज होता है। उससे जो क्रीम है काफ़ी अच्छे से बीट होती है। अगर आपने कम वाट वाला बीटर लिया, उससे क्या है क्रीम बीट होने में टाइम भी लगता है और अच्छे से बीट भी नहीं होती है। तो इसलिए मेरे पास जो बीटर है सेलो कंपनी का है और 400 वाट का है, उससे जो क्रीम है काफ़ी अच्छे से बीट हो जाती है। और आप देख रहे हो फ्रेंड्स, जब तक केक की अच्छे से फिनिशिंग नहीं हुई मैं हमेशा इस तरह से ही करती रहती हूँ, पैलेट नाइफ से भी और स्क्रैपर से। जब तक फिनिशिंग केक की अच्छी ना आए आप करते रहें करते रहें और इस तरह से झिक झिक वाले कॉम से साइड से डिजाइन बना दे। अब इसमें मैं पीच कलर दे रही हूँ क्योंकि क्लाइंट ने सिर्फ यह घर पर ही खाने के लिए केक बनवाया था, कोई भी सेलिब्रेशन नहीं था उनके घर पर, कस्टमर सॉरी उनके घर पर गेस्ट आए थे तो उन्हें सिर्फ केक खाना था। मेरे हाथ का जो केक है उनके घर में सभी को बहुत बहुत पसंद आता है। उनके घर में कहीं भी बर्थडे हो, सेलिब्रेशन हो तो वह हमेशा मेरे से ही केक बनवाती है या मेरे कॉलोनी की ही आंटी है। जब से उन्होंने मेरे से केक बनाना स्टार्ट किया है, बनवाना स्टार्ट किया है, तब से वह जो केक है मेरे से ही बनवाती हैं। एक तो क्या है एगलेस रहते हैं मेरे केक और वह हमेशा एगलेस ही केक खाना पसंद करती हैं।
तो इसलिए तो उनके जो केक हैं काफ़ी बाहर तक जाते हैं। जब भी वह बनवाती हैं केक हमेशा उनका बाहर जाता है। तो उन्होंने यह इस बार जो केक है घर पर ही खाने के लिए बनवाया था अपने गेस्ट के लिए। तो डिज़ाइन सिर्फ़ मैंने सिंपल सी रखी है, उसमें कोई एक्स्ट्रा मैंने डिज़ाइनिंग नहीं की। एन वन नोजल से यह डिज़ाइनिंग बना दी है। पीच कलर दे दिया है थोड़ा सा, इससे क्या है थोड़ा कलर आ जाता है, देखने में अच्छा लगता है। और साइड से जो बॉर्डर है उसी एन वन नोजल से ही मैंने बनाकर तैयार कर दिया है। और लास्ट में इसमें मैं सिल्वर डस्ट कर रही हूँ। इससे क्या है, केक के ऊपर थोड़ी सी साइन आ जाती है, जो केक है बिल्कुल बेकरी स्टाइल लगने लगता है। अगर आप केक का बिज़नेस कर रहे हो तो आप इस तरह के केक के जो प्रोडक्ट हैं छोटे छोटे लाकर रखें, उससे जो केक का लुक है बिल्कुल भी चेंज हो जाता है। और मैं छोटे बारीक वाले और थोड़े बड़े वाले सिल्वर बॉल्स आते हैं एडेबल, वह भी इसके ऊपर डाल रही हूँ। तो फ्रेंड्स, आज का यह सिंपल सोबर सा हमारा केक बन के तैयार है। अगर आपको यह केक का वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ वीडियो को फुल वॉच कीजिएगा, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिएगा और इस तरह की रेसिपीज देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, सपोर्ट कीजिएगा। Thank you for watching my video. Bye.